Hello everyone, welcome to BankIQ. इस वीडियो में हम करेंगे CURRENT AFFAIR बैंकिंग एग्जाम्स के लिए, SBI, IBPS और आरबीआई के लिए। सबसे पहले तो मैं आप सबका इस नए चैनल पर स्वागत करता हूं और इस चैनल पर हम बैंकिंग स्पेशल वीडियोस ही डालेंगे। तो मेरी आप सबसे गुजारिश है कि अपने सब दोस्तों के साथ जो किसी भी बैंकिंग एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, IBPS PO clerk, SBI PO clerk, RBI assistant grade B और इंश्योरेंस एग्जाम, और इसके अलावा कुछ एग्जाम होते हैं जिन्हें बोलते हैं C A I I B, J A I I B, D B F वगैरह, ये बाद में होते हैं प्रमोशन वगैरह के लिए। तो इनकी तैयारी अगर आप कर रहे हैं तो उनके ही वीडियो इस चैनल पर आएंगे। और एक बार मैं फिर से आप सबका स्वागत करता हूं और आपका धन्यवाद करता हूं कि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब किया। अपने उन सब दोस्तों के साथ जो बैंकिंग एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, कृपया इन वीडियोस को शेयर करें। इस पर बहुत सारे वीडियोस एक्सक्लूसिव आएंगे जो किसी और चैनल पर नहीं आएंगे। जैसे एग्जाम्पल के लिए ये वाले जो CURRENT AFFAIR है मेरे, इनमें मैं बाइलिंगुअल कवर करूंगा CURRENT AFFAIR. और ये वाला जो चैनल है ये एक फ्री चैनल है, इस पर कोई भी चीज़ पेड नहीं होगी और ना ही किसी भी पेड चीज़ का प्रचार किया जाएगा। ये हमारा पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट फ्री चैनल है। तो BANK IQ हमेशा एक फ्री रहेगा, एक फ्री ब्रांड रहेगा। तो अट्ठाईस दिसंबर के CURRENT AFFAIR को शुरू करता हूं और इस पर जो स्क्रीन में भाषा लिखी होगी वो होगी इंग्लिश और मैं बोलूंगा Hindi में, यानी कि इस चैनल पर जो CURRENT AFFAIR होंगे वो बाइलिंगुअल होंगे और रोज इसी तरह आया करेंगे। अगर आपको प्योर Hindi या प्योर इंग्लिश में देखना है तो फिर आप STUDY IQ पर देख सकते हैं, लेकिन इस चैनल पर बाइलिंगुअल वीडियोस आया करेंगे। इनमें से कौन सा कंट्री है, अ, जिसने अपनी पहली मैसेजिंग ऐप लॉन्च करी है? मैसेजिंग ऐप पहली इसलिए क्योंकि इस कंट्री के अंदर फेसबुक और ट्विटर और व्हाट्सएप ये सब बैन है। ये कंट्री है तुर्कमेनिस्तान। तुर्कमेनिस्तान की जो राजधानी है, कैपिटल है, वो है अश्गाबात। और इन्होंने जो मोबाइल ऐप लॉन्च करी है जिससे आप व्हाट्सएप की तरह चैटिंग कर सकते हैं, उसका नाम है बिज बार्ड। बिज बार्ड। टाटा कॉफी, इन्होंने किसे अपना मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ अपॉइंट किया है? मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ बने हैं टाटा कॉफी के मिस्टर चाको थॉमस। और टाटा कंपनी जो है इसके जो चेयरमैन हैं वो हैं एन चंद्रशेखरन। ये मैं बात कर रहा हूं पूरी टाटा ग्रुप की, जिसके अंदर फिर बहुत सारी कंपनी आती हैं उसके अधीन, जैसे कि टाटा स्टील, टाटा मोटर्स, लेकिन जो टोटल मिला के जो टाटा ग्रुप है उसके चेयरमैन है एन चंद्रशेखरन। ये सवाल भी आ सकता है। द्रोणाचार्य पुरस्कार जो है, द्रोणाचार्य अवार्ड जीत चुके कौन से वो बॉक्सिंग कोच हैं हमारे जो अब इंडिया के नेशनल बॉक्सिंग कोच बन गए हैं? इनका नाम है सी ए कटप्पा। द्रोणाचार्य अवार्ड दिया जाता है कोचेस को और अर्जुन अवार्ड दिया जाता है प्लेयर्स को।
हरियाणा के जो चीफ मिनिस्टर हैं मनोहर लाल खट्टर, इन्होंने कितनी स्कीम्स और सर्विसेज लॉन्च की हैं डिजिटल हरियाणा इनिशिएटिव के तहत? डिजिटल हरियाणा इनिशिएटिव के तहत 485 स्कीम्स लॉन्च की गई हैं। और आपको मैं ये भी बता दूँ कि हरियाणा के जितने भी डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनमें अंत्योदय सरल केंद्र खोले जाएंगे। अंत्योदय सरल केंद्र खोले जाएंगे। और इसके अलावा अटल सेवा केंद्र हरियाणा में 4000 खुल चुके हैं। अटल सेवा केंद्र हरियाणा में 4000 खुल चुके हैं, जितने भी रूरल एरिया हैं, गांव वाले एरिया हैं उनके अंदर, तो ये याद रखिए। इसके अलावा हरियाणा में दो इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हैं जो बार-बार आते हैं एग्जाम में, एक तो है कलेसर और दूसरा है Sultanpur. Sultanpur and Kalesar national park ये हरियाणा में है। और हरियाणा में एक नई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बन रही है जो बन रही है मोरनी नाम की जगह में, जो पंचकुला के अंदर है। इनमें से कौन से ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर हैं जिन्हें आईसीसी हॉल ऑफ फेम में जगह मिली है? आईसीसी हॉल ऑफ फेम मतलब होता है कुछ ऐसे डिस्टिंग्विश्ड पीपल जिन्होंने काफी कुछ अचीव किया होता है। इसमें भारत की तरफ से गए थे राहुल द्रविड़ और ऑस्ट्रेलिया की तरफ से रिकी पॉन्टिंग। ये हॉल ऑफ फेम में इन्हें जगह मिली है। इंडिया के टोटल 5 खिलाड़ी अब तक हॉल ऑफ फेम में आ चुके हैं। क्या जो बाकी 4 खिलाड़ी हैं आप उनका नाम कमेंट्स में लिख के बता सकते हैं? एक तो मैंने राहुल द्रविड़ बता दिया, बाकी 4 कौन है? इनमें से मशहूर सितार प्लेयर, ये जो ये जो वाद्य यंत्र है, ये जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है, इसे बोलते हैं सितार। तो सितार प्लेयर कौन है जिन्हें तानसेन सम्मान मिला है एमपी गवर्नमेंट के द्वारा? मध्य प्रदेश की सरकार ने दिया है तानसेन सम्मान। इनका नाम क्या है? इनका नाम है मंजू मेहता। यहाँ पे एक ओबिचुअरी जो है वो भी आपको बता दूं, ये जो सिंगर है ये भी सितार बजाते थे, ये म्यूजिशियन सिंगर सब थे। इनका नाम था उस्ताद इमरात खान। इनकी डेथ हुई है अभी अभी नवंबर 2018 में। तो ये याद रखिए, ये क्वेश्चन आ सकता है। उस्ताद इमरात खान जो है ये कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाते थे? ये भी बजाते थे सितार। और एक और बताता हूं आपको, अन्नपूर्णा देवी, ये भी भारत की बहुत महान क्लासिकल सिंगर थी। ये जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाती थी उसको बोलते थे सुर बहार। विजिंग फेस्टिवल भारत में कहाँ हुआ? विजिंग फेस्टिवल असम के अंदर होता है। ये थर्ड टाइम था कि विजिंग फेस्टिवल जो है ये सेलिब्रेट किया गया था। असम के अंदर ये कौन से डिस्ट्रिक्ट में होता है? चिरांग डिस्ट्रिक्ट। और एक असम का फेस्टिवल और है जिसे बोलते हैं अंबुबाची फेस्टिवल, ये कामाख्या मंदिर के अंदर होता है और कामाख्या मंदिर है गुवाहाटी में। और गुवाहाटी में अभी-अभी सेकंड नीति फोरम की मीटिंग हुई थी 2018 के अंदर ही। सेकंड नीति फोरम जो नॉर्थ ईस्ट के लिए बना है उसकी मीटिंग हुई थी गुवाहाटी में, और फर्स्ट वाली की हुई थी अगारतला में अप्रैल 2018 में। असम के अगर मैं पूछूं चीफ मिनिस्टर कौन है? सर्बानंद सोनोवाल। ठीक है, और असम का एक फेमस डांस भी है जो एग्जाम में पूछते हैं जिसको बोलते हैं बिहू।
आंध्र प्रदेश की जो सरकार है उन्होंने नया हाई कोर्ट बनाया है। नया हाई कोर्ट क्यों बनाया है? क्योंकि आंध्र प्रदेश से अलग हो गया था 2014 में तेलंगाना। तो तेलंगाना जो हैदराबाद हाई कोर्ट था, क्योंकि तेलंगाना की कैपिटल हैदराबाद है, तो हैदराबाद हाई कोर्ट तेलंगाना के पास चला गया था। तो आंध्र प्रदेश को नया हाई कोर्ट बनाना था, उन्होंने वो अपनी नई कैपिटल अमरावती में बनाया है। तो इसके पहले चीफ जस्टिस कौन होंगे? इसके पहले चीफ जस्टिस होंगे रमेश रंगनाथन, और रमेश रंगनाथन अभी उत्तराखंड हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं। और एपी शाही जो हैं ये पटना हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, अमरेश्वर प्रताप शाही। अगर पूछें भारत के सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस कौन है? रंजन गोगोई, और ये भारत के सुप्रीम कोर्ट के फोर्टी सिक्स्थ चीफ जस्टिस हैं। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है, इन्होंने एक सर्वे लॉन्च किया है भारत में जो रिटेल पेमेंट हैबिट्स हैं लोगों की, उसको चेक करने के लिए कितने शहरों में किया है ये? ये किया है छह शहरों में। जो छह हमारे बड़े शहर हैं, दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, बेंगलुरु और साथ में गुवाहाटी, इन छह के लिए किया है। सो आंसर है six cities. Reserve Bank of India के नए गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास। भारत के वाइस प्रेसिडेंट वेंकैया नायडू, इन्होंने चैंपियंस ऑफ चेंज अवार्ड किस मुख्यमंत्री को दिया है? चीफ मिनिस्टर को दिया है। ये मणिपुर के मुख्यमंत्री हैं और इनका नाम है बीरेन सिंह। बीरेन सिंह। और अभी अभी ममता बनर्जी जो हैं वेस्ट बंगाल की मुख्यमंत्री, इन्हें मिला है Skoch chief minister of the year, यानी साल का सबसे अच्छा chief minister. Chief minister of the year award Mamata Banerjee को मिला है। इनमें से कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है जिसने डेल्टा रैंकिंग रिलीज करी है? Aspirational district. Aspirational districts are nothing but backward district. जो भारत में बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट है, बैकवर्ड वर्ड बोलना अच्छा नहीं लगता तो हम बोलते हैं एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट। इनमें जो इंप्रूवमेंट का क्राइटेरिया है उसके आधार पर डेल्टा रैंकिंग किसने दी है? ये दी है नीति आयोग ने, और नीति आयोग ने ही रिलीज कराया अभी अभी, जिसको हम बोलते हैं sustainable development goal ranking. Sustainable development goal का नंबर है टोटल 17, और जितने भी कंट्रीज हैं यूनाइटेड नेशन के जो मेंबर हैं उनको सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो है 17, इन्हें रियलाइज करना है 2030 तक। और इसमें भारत का जो सबसे नंबर वन जो स्टेट है, यानी कि जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को सच में अचीव कर रहा है, वो है दो, हिमाचल प्रदेश और केरल। और सबसे नीचे है रैंकिंग में, sustainable development goals achievement ranking में यूपी सबसे नीचे है और बिहार नीचे से दूसरे नंबर पे है, यानी कि दूसरे नंबर पे सबसे पीछे है बिहार और सबसे पीछे है यूपी। तो इन्हें काफी मेहनत करनी है अभी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को अचीव करने के लिए। तो नीति आयोग के वाइस चेयरमैन है राजीव कुमार, सीईओ हैं अमिताभ कांत और चेयरमैन है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। अब इसमें यह पूछा है कि कौन सा ऐसा भारत का एस्पिरेशनल या बैकवर्ड डिस्ट्रिक्ट है जिसने सबसे ज्यादा इंप्रूवमेंट दिखाई है। मोस्ट इंप्रूव्ड डिस्ट्रिक्ट कौन सा है? मोस्ट इंप्रूव्ड डिस्ट्रिक्ट है विरुधुनगर, विरुधुनगर, और यह है तमिलनाडु के अंदर, याद रखिए। अगर पूछें कि आ, दूसरा सबसे ज्यादा इंप्रूव्ड कौन सा है, तो नुआपाड़ा डिस्ट्रिक्ट, ये ओडिशा में है, ये सेकंड मोस्ट इंप्रूव्ड है। और थर्ड मोस्ट जो इंप्रूव्ड है वो है सिद्धार्थनगर, और ये है उत्तर प्रदेश में। आपको बता दूं, जो उत्तर प्रदेश में जो जेवर नाम की जगह है वहां पे नया एयरपोर्ट बन रहा है।
गौतम बुद्ध नगर है ये, जेवर, यहाँ पे नया एयरपोर्ट बन रहा है यूपी में। और उत्तर प्रदेश में भगवान राम की स्टैचू बन रही है, उसकी हाइट होगी 221 मीटर। पहले थी 151 मीटर, लेकिन इसको बढ़ा के बाद में 221 मीटर कर दिया गया था। और जो वल्लभ भाई पटेल स्टैचू है उसकी जो हाइट है वो है 182 मीटर या 600 फीट। और इसको डिजाइन किया है राम सुतार ने, राम सुतार। और चौथा सबसे इंप्रूव्ड डिस्ट्रिक्ट है औरंगाबाद। याद रखिए औरंगाबाद बिहार वाला है, मैं महाराष्ट्र वाले औरंगाबाद की बात नहीं कर रहा हूं। और महाराष्ट्र में भी एक औरंगाबाद है जहां पे महाराष्ट्र का सेकंड मेगा फूड पार्क बना है। महाराष्ट्र का पहला फूड पार्क बना है सतारा में। अभी अभी अंडमान निकोबार के तीन आइलैंड हैं, इनका नाम बदल दिया है, तो रॉस आइलैंड का नाम क्या हो गया है? रॉस आइलैंड का नाम नेताजी सुभाष चंद्र बोस के नाम पे रखा जाएगा, ठीक है। और एक बात याद रखिए, अंडमान निकोबार की राजधानी है पोर्ट ब्लेयर, और पोर्ट ब्लेयर का जो एयरपोर्ट है उसको बोलते हैं Veer Savarkar airport. Ross island का नाम हो जाएगा नेताजी सुभाष, रॉस आइलैंड का नाम नेताजी सुभाष चंद्र बोस आइलैंड, नील आइलैंड का नाम हो जाएगा शहीद द्वीप, और हैवलॉक आइलैंड का नाम हो जाएगा स्वराज द्वीप। इसके अलावा अंडमान निकोबार में कुछ और चीजें याद रखिए। एक सेंटिनल आइलैंड है, नॉर्थ सेंटिनल आइलैंड, जहां पे सेंटिनल, सेंटिनलीज ट्राइब रहती हैं। इन्होंने अमेरिका से एक व्यक्ति आया था, उसको मार दिया था, जो क्रिश्चियन मिशनरी था, और जॉन चाऊ उसका नाम था। और अंडमान निकोबार में हमारे दो ज्वालामुखी हैं, एक तो है नारकोंडाम और दूसरा है बैरन आइलैंड। ये दो इंपॉर्टेंट वॉल्केनो हैं इंडिया के अंदर। इनमें से कौन सा कंट्री है जिसने एक कानून बनाया है, लॉ बनाया है कि मेडिकली मारिजुआना को ये एक्सपोर्ट कर सकता है, यानी अगर उसकी ज़रूरत दवाई के तौर पे है, मैरिजुआना बोलते हैं गांजा को, या हम इसे वीड भी बोलते हैं। तो मैरिजुआना जो है इसका मेडिकल एक्सपोर्ट अलाउ किया है अभी अभी कौन से कंट्री ने? इससे पहले नेदरलैंड और कनाडा इन्होंने अलाउ किया था, और अभी अभी अलाउ किया है इसको इसराइल ने। याद रखिए इसराइल की जो, जो करेंसी है वो है शेकेल, राजधानी है जेरूसलम, और वेस्ट जेरूसलम को अभी अभी ऑस्ट्रेलिया ने रियलाइज करा है। ऑस्ट्रेलिया ने अपनी वैलिडिटी दी है कि वो इसराइल की कैपिटल है। और इसराइल के जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो हैं बेंजामिन नेतन्याहू। इंडिया और इसराइल एक मिसाइल बना रहे हैं मिलकर जिसको बोलते हैं बैरक एट, बैरक एट। और इसराइल ने एफ ए टी एफ को भी ज्वाइन किया है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जो मनी लॉन्ड्रिंग को रोकती है और आतंकवाद यानी टेररिस्ट फाइनेंसिंग को रोकती है, और इन्होंने पाकिस्तान को अपनी ग्रे लिस्ट में डाला था। एफ ए टी एफ का जो हेडक्वार्टर है वो पेरिस में है, और पेरिस में ही हेडक्वार्टर है ओ ई सी डी का, यूनेस्को का, और साथ में रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स ऑर्गेनाइजेशन का। नीमू बजगो पावर प्रोजेक्ट भारत में कहाँ है? नीमू बजगो पावर प्रोजेक्ट है लेह लद्दाख में। सो आंसर है इसका जम्मू कश्मीर। और आपको बता दूं भारत का सबसे बड़ा जो डिस्ट्रिक्ट है वो है कच्छ एरिया वाइज, और दूसरे नंबर पे है लेह।
साइंस की कौन सी ब्रांच है जिसमें हम क्लासिफिका-, क्लासिफिकेशन करते हैं ऑर्गेनिजम्स को, उनको सेग्रीगेट करते हैं डिफरेंट ग्रुप्स में, उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं टैक्सोनॉमी। टैक्सोनॉमी। कितने तरह की इमरजेंसी होती है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से? एक होती है नेशनल इमरजेंसी आर्टिकल 352, एक होती है स्टेट इमरजेंसी आर्टिकल 356 और एक होती है फाइनेंशियल इमरजेंसी आर्टिकल 360। भारत में फाइनेंशियल इमरजेंसी अब तक नहीं लगी है, तो इसका आंसर है 3 types of emergency are there. कौन सा कंट्री है जो बहुत ही ज्यादा पावरफुल अवानगार्ड हाइपरसोनिक मिसाइल बना रहा है? ये कंट्री है रशिया। रशिया बना रहा है। रशिया का जो रॉकेट है उसे बोलते हैं सोयूज। व्लादिमीर पुतिन यहाँ के प्रेसिडेंट हैं और रूबल यहाँ की करेंसी है। यहाँ पे एक जगह भी है जिसे बोलते हैं रेड स्क्वायर। और रशिया की एक डिफेंस मैन्युफैक्चरर है, एक हथियार बनाने वाली कंपनी है, वेपन्स बनाती है, जिसको बोलते हैं अल्माज आंटे। ये भी याद रखिए। रशिया की एक एंटीवायरस कंपनी है जिसको बोलते हैं कैस्परस्काई। एक नोएडा की 9 साल की बच्ची है, उसने एक फोटो बनाई, पेंटिंग बनाई, इसको नासा ने अपने ऑफिशियल कैलेंडर में जगह दी है। क्या नाम है इसका? ये देखिए, ये फोटो बनाई थी। इसमें एक लड़की है, ये ड्रीम कर रही है कि वो एक दिन एस्ट्रोनॉट बनेगी और अंतरिक्ष में जाएगी। तो इस लड़की का नाम पूछा है, लड़की का नाम है दीप शिखा। दीप शिखा। सेंट्रल रेलवे जो है भारत का, भारत के कितने रेलवे जोन है कमेंट्स में लिख के बताइए। तो जो सेंट्रल रेलवे जोन है उन्होंने उस्ताद रोबोट डेवलप करा है, कौन से डिवीजन ने करा है? ये करा है नागपुर। नागपुर ने करा है उस्ताद रोबोट। आपदा प्रबंधन पुरस्कार यानी डिजास्टर मैनेजमेंट अवार्ड दिए जाएंगे, क्योंकि डिजास्टर मैनेजमेंट बहुत बड़ा मुद्दा बन के सामने आ रहा है, क्योंकि भारत में बहुत सारे फ्लड्स आते हैं, बहुत सारे साइक्लोन्स आते हैं, तो हमें डिजास्टर मैनेजमेंट पे ध्यान देना चाहिए। तो डिजास्टर मैनेजमेंट अवार्ड्स किसके नाम पे रखे जाएंगे? ये भी नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी के नाम पे रखे जाएंगे। इसी के साथ मैं आपसे इजाज़त लेता हूँ। आज पहला वीडियो था, बस एक रिक्वेस्ट है आपसे, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, नए चैनल के बारे में सबको बताइए। जो प्यार और सम्मान आपने STUDY IQ को दिया और उसे बुलंदियों तक पहुंचाया, अगर वो इस चैनल को भी मिले तो डेफिनेटली हमारा मोटिवेशन बढ़ेगा और हम नए-नए बहुत सारे फैकल्टी सिर्फ बैंकिंग एग्जाम्स के लिए हायर करेंगे। ऑलरेडी बहुत सारे फैकल्टी से बात चल रही है, बहुत सारे लोग ज्वाइन भी करना चाह रहे हैं। अ, हम इस पे इकोनॉमिक्स की जो न्यूज़ है वो भी डेली स्टार्ट करने वाले हैं बैंकिंग एग्जाम्स के लिए, इकोनॉमिक टाइम्स न्यूज़पेपर का एनालिसिस और भी बहुत सारी चीज़ें हमने प्लान की हुई हैं। बैंकिंग अवेयरनेस, बहुत ही CURRENT AFFAIRS और vocabulary, special vocabulary banking exams के लिए, अ, बैंकिंग एग्जाम्स के लिए पास्ट पेपर्स, उनको डिस्कस करना, तो बहुत कुछ हमारे दिमाग में है। बस आप इसको शेयर करते रहिए, डेफिनेटली आप देखेंगे इस चैनल पे बहुत एक्सक्लूसिव मटेरियल आएगा सिर्फ बैंकिंग एग्जाम्स के लिए। तो मिलते हैं कल। Thank you so much and take care.